कहानी शुरू होती है आनंद से, जो कि चैप्टर वन में केजीएफ की पूरी स्टोरी सुना रहे होते हैं। लेकिन यहाँ पास अब आनंद को हार्ट अटैक आ गया होता है और हॉस्पिटल में उन्हें मिलने के लिए उनका बेटा विजेंद्र आया है। और अब क्योंकि यह कहानी आधी ही कंप्लीट हुई है, हर कोई इस कहानी को पूरा जानना चाहता है। तो उस जर्नलिस्ट के कहने पर विजेंद्र आगे की कहानी को कंप्लीट करने के लिए आनंद के ऑफिस में जाता है। यहाँ पर बहुत ढूंढने के बाद उन्हें KGF chapter 2 की स्टोरी मिल जाती है। और सीन एक बार फिर से फ्लैशबैक में शिफ्ट हो जाता है, जहां पर रॉकी के गरुणा को मारने के बाद सभी लोग रॉकी के सपोर्ट में आ गए होते हैं। ये सभी नॉर्मल लोग जो अब तक केजीएफ में काम कर रहे होते हैं, वो लोग गरुणा के आदमियों से फाइट करते हैं और फाइनली रॉकी केजीएफ को जीत लेता है। और यहाँ पर जब गरुणा के सारे पार्टनर्स आते हैं तो उन्हें ऐसा लगता है कि शायद विराट यहाँ पर अपना राज्याभिषेक कर रहा होगा, पर अब यहाँ रॉकी उन्हें आकर बताता है कि विराट को उसने पहले ही मार दिया है और केजीएफ का अब नया ओनर रॉकी है। और अब यहाँ पर एंड्रयू राजेंद्र देसाई के पास होता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा उछल रहा होता है। तो रॉकी उसी वक्त उसे वहीं पर शूट कर देता है और उसके बाद सभी बिल्कुल शांत हो जाते हैं। और यहाँ पर हम देखते हैं कि रॉकी ज़बरदस्ती रीना को भी पकड़ कर ले आता है, जो कि काफ़ी गलत होता है। और अब यहाँ पर रॉकी रीना को अपने साथ ही रखेगा, कोई भी रॉकी के अगेंस्ट नहीं जा सकता। तो रीना के पिता भी कुछ नहीं कर पाते और खुद रीना जिसे गुस्सा आ रहा होता है वो भी शांत रहती है। यहाँ पर अब केजीएफ के लोगों की लाइफ पहले से ज़्यादा सुधर गई होती है, उन्हें अच्छा खाना मिल रहा होता है, अच्छे कपड़े मिल रहे होते हैं और अच्छा घर उनके लिए बनाया जा रहा था, इसीलिए वो रॉकी को अपना देवता मानते थे। अब नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि रॉकी बलराम के पास जाता है, जहां पर बलराम पहले गरुणा का बहुत बड़ा राइट हैंड था, पर अब यहाँ पर बलराम को बांध करके रखा गया होता है। रॉकी बोलता है कि वह वजीर को नहीं मार सकता, वरना सभी चीज़ों को चलाएगा कौन। मतलब कि रॉकी अब बलराम को अपने साथ मिलकर काम करने के लिए कहता है। इसके लिए बलराम तो पहले मना कर देता है, पर बाद में जब रॉकी अपने दूसरे आदमियों के पास जाता है जिन्हें की शूटिंग बिल्कुल भी नहीं आती, तो फिर वहाँ पर रॉकी बलराम को बुलाता है और बलराम यहाँ पर बहुत ही अच्छा निशाना लगा लेता है। और इसके बाद वह रॉकी के साथ काम करने के लिए राजी हो जाता है और बोलता है कि अब उन्हें सिक्योरिटी को पहले से ज़्यादा और बढ़ाना होगा और वह सभी लोगों को ट्रेनिंग भी देगा। यहाँ पर पार्ट वन में जब रॉकी मेंटेनेंस रूम में गया था तब उसने और भी कुछ नोटिस किया था और अब उसे पता चलता है कि यहाँ पास पूरी केजीएफ में सिर्फ एक माइन नहीं है बल्कि पूरी नौ माइंस हैं और उन नौ माइंस को कभी भी खोला नहीं गया था, सिर्फ एक माइन से ही काम चलाते थे, क्योंकि सूर्यवर्धन नहीं चाहते थे कि हर किसी को उन नौ माइंस के बारे में पता चले। ऐसा पता चलने पर केजीएफ पर खतरा और भी ज़्यादा बढ़ जाता। और यहाँ पर जब ये सारी बातें पार्टनर्स को पता चलती हैं तो और भी ज़्यादा शॉक्ड हो जाते हैं और अब तो रॉकी का वर्थ भी बढ़ जाता है। वो यहाँ पास किसी को नहीं मारता और सबको पहले की तरह बिजनेस करने के लिए बोलता है, क्योंकि उसे पता होता है कि अगर वह हर किसी को मार देगा तो बिजनेस किसके साथ करेगा। पर यहाँ पास जो आठ नई माइंस ओपन हुई थी उसके अंदर जाने के लिए कोई भी वर्कर्स तैयार नहीं था, वे सभी डर रहे होते हैं। तो यहाँ पास अब रॉकी आता है और वह खुद माइंस के अंदर जाता है और काम करने लगता है। ये देख करके बाकी सभी को मोटिवेशन मिलता है और सभी लोग अंदर चले जाते हैं। यहाँ पास राजेंद्र प्रसाद और एंड्रयू दोनों ही रॉकी की तरक्की को देखकर परेशान हो जाते हैं और वो चाहते हैं कि कैसे भी करके रॉकी को रोक दिया जाए। रॉकी को रोकने का काम रमिका कर सकती है। रमिका एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग पॉलिटिशियन होती है, माना जाता है कि वो एक डिक्टेटर की तरह होती है।
जो कि हर किसी पे अपना पावर बनाकर रखती है। यहाँ उनकी टीम में पॉलिटिशियन भी होते हैं जिसका नाम होता है नारायण। वो लोग नारायण को पीएम के पोस्टर से हटाकर रमिका को वहाँ पास बैठाना चाहते थे, क्योंकि रमिका आएगी तो रॉकी बर्बाद हो जाएगा। इसीलिए वो लोग एक ऐसी वोटिंग का प्लान करते हैं जहाँ पर सभी पॉलिटिशियन नारायण के अगेंस्ट में वोट दें और इसी के साथ उसकी सरकार भी गिर जाएगी। पर जब तक यहाँ पर ये सब हो उससे पहले वहाँ पर दूसरी तरफ केजीएफ में माइनिंग के दौरान एक बहुत बड़ी तलवार मिलती है जिसे देखकर सभी लोग डर जाते हैं। यह तलवार होती है अधीरा की, जिसे गरुणा ने मरवा दिया था। नेक्स्ट सीन में हम अधीरा को जिंदा देखते हैं जो कि यहाँ पास गरुणा के मरने का वेट कर रहा होता है। अब वह फाइनली अब केजीएफ लेने के लिए वापस आ गया होता है। अधीरा यहाँ पास अपनी टीम को इकट्ठा करता है और केजीएफ के आउटपोस्ट वन पर अटैक कर देता है, जिससे कि वहाँ पर मौजूद सभी लोग मर जाते हैं। और इसके बाद अधीरा वहाँ से निकल जाता है। ये उसके लिए बस एक शुरुआत होती है। और अब अगर कोई भी केजीएफ के बाहर सोने का ट्रक लेकर निकलेगा तो अधीरा उसे मार देगा। अब यहाँ पास जो पार्टनर होते हैं वो भी जा कर के अधीरा से मिल जाते हैं और अब उसका प्लान होता है कि कैसे भी करके रॉकी को केजीएफ से बाहर लेकर आए और इसके लिए वो जानबूझकर केजीएफ के राजेंद्र प्रसाद को शूट कर देते हैं। और अब ये न्यूज़ सुनने के बाद राजेंद्र प्रसाद की बेटी रीना तुरंत केजीएफ से निकल जाती है। जब ये बात रॉकी को पता चलता है तो रॉकी उसके पीछे पीछे चला जाता है। आगे जा कर के रीना को किडनैप कर लिया जाता है और अब रीना अधीरा के लोगों के पास होती है। रॉकी अब वहाँ पर उसे बचाने के लिए जाता है और हमें यहाँ पास एक बहुत अच्छा एक्शन सीन देखने को मिलता है। पर अधीरा जो कि रॉकी पर दूर से ही निशाना लगा कर रखता है वो उसे शूट कर देता है। पर इसके बाद भी मौका होने पर वो रॉकी को जान से नहीं मारता, क्योंकि उसने देखा था कि केजीएफ के लोगों के मन में रॉकी के लिए बहुत ज़्यादा इज्जत और विश्वास था और वो चाहता था कि टूटी फूटी हालत में जब रॉकी वापस जाएगा तो सबका विश्वास टूट जाएगा। अब यहाँ पर जब घायल रॉकी केजीएफ में वापस जाता है तो सच में सबका विश्वास खत्म हो जाता है। यहाँ दूसरी तरफ मुंबई में सेठिया और बाकी सारे वो लोग जो रॉकी से नफरत करते हैं वो लोग रॉकी के सपोर्टर को जानबूझकर मरवा देते हैं। साथ में अगर कोई भी ट्रक केजीएफ से बाहर निकलता है तो अधीरा उसे मारकर लाशें वापस भिजवा देता है, जिसकी वजह से सभी लोग बहुत ज़्यादा डर जाते हैं। और अब केजीएफ में मात्र आठ दिन का खाना बचा होता है और इस सब के बीच में रॉकी भी बीमार पड़ा हुआ होता है। तभी उसे सेठी कॉल करता है और सेठी कॉल में उसे बदतमीजी करता है और उसे धमकी भी देता है। ये सुनकर रॉकी को गुस्सा आता है और वह अपने चाचा को कॉल करता है। यह चाचा रॉकी का मुंह बोला चाचा होता है जिसके साथ वह मुंबई में रहा करता था। वह उनसे एक आखिरी हेल्प मांगता है और इसके बाद हेलीकॉप्टर बुलाता है और काफ़ी सारा सोना लेकर के रीना के साथ दुबई चला जाता है। यह देखकर केजीएफ में रहने वाले सभी लोगों को लगता है कि रॉकी डर कर भाग गया है, पर असल में रॉकी दुबई जाता है खलील से मिलने। वह यहाँ पर खलील से मिलता है और उसे बिजनेस ऑफर करता है कि वह अफ्रीका से डायरेक्टली सोना इंडिया में लेकर आएगा। पर पहले तो खलील इसके लिए मना कर देता है क्योंकि रॉकी की अपनी हालत भी खराब होती है। पर अब यहाँ पर खलील को पता चलता है कि रॉकी ने अपने चाचा को बोल करके अपने दूसरे सपोर्टरों को बुला करके उस हर इंसान को मरवा दिया होता है जो कि मुंबई में खलील का सपोर्टर होता है।
साथ में यहाँ पर खलील जिन गार्ड्स को अपना गार्ड समझ रहा था उनमें से आधे गार्ड्स रॉकी के होते हैं। यहाँ पर अब खलील के साथ डील फिक्स करके रॉकी वापस से केजीएफ की तरफ आता है और बलराम से कहता है सारे ट्रक्स को बाहर निकालो। यहाँ पर दूसरी तरफ अधीरा उसका वेट कर रहा होता है और जैसे ही वह ये देखता है कि रॉकी यहाँ पर वापस आ गया है, उसके पीछे ट्रक्स भी है कि सभी लोग रॉकी की तरफ अपनी गन पॉइंट कर देते हैं कि तभी वहाँ से ट्रक के अंदर बहुत सारे रॉकी के आदमी निकलते हैं जिनके पास बहुत अच्छे अच्छे गन्स होते हैं, जिनके सामने अधीरा के सस्ती गन टिक नहीं पाते। और फाइनली उसके काफ़ी सारे आदमी मारे जाते हैं और एक तरह से यहाँ पर अधीरा की हार और रॉकी की जीत होती है। रॉकी चाहता तो उसे मार सकता था लेकिन उसे छोड़ देता है। साथ में वो नारायण की सरकार को भी गिरने से बचा लेता है। इस तरह से वहाँ पर उसका बिजनेस बहुत बढ़ जाता है क्योंकि वह लगातार पूरी नौ माइन से सोना निकाल रहा होता है और उसके बाद वो बॉम्बे में जाकर सेठी को भी मार देता है और इस तरह से यहाँ पर कुछ साल बीत जाता है। और अब समय आता है अगले इलेक्शन का। नारायण रॉकी से मिलकर कहता है कि उसे रमिका को मारना होगा क्योंकि यदि रमिका जिंदा रही तो वह उसे और केजीएफ को बर्बाद कर देगी। तो रॉकी कहता है कि वह औरतों और बच्चों पर हाथ नहीं उठा सकता। वह कहता है कि किसी औरत को गुस्सा आ रहा हो तो उस पर अटैक करने के बजाय उसके सामने हाथ जोड़कर खड़े हो जाना चाहिए। इसके बाद इलेक्शन का रिजल्ट भी आ जाता है पर रमिका जीत जाती है। जीतने के बाद बहुत सारे लोग रमिका को रॉकी और केजीएफ के बारे में बता रहे होते हैं और यहाँ पर हम देखते हैं कि इतने सालों के बीच में रॉकी ने केजीएफ का डेवलपमेंट इतना ज़्यादा कर दिया था कि जो लोग वहाँ पर कीड़े मकोड़े जैसी ज़िंदगी जी रहे थे अब उनके पास काफ़ी अच्छे घर हैं। और ये सब कुछ पता चलने के बाद रमिका बोलती है कि कुछ भी करके पूरी इंडिया में रेड लगा दो, लेकिन कहीं से भी रॉकी के अगेंस्ट प्रूफ लेकर आओ और उसे अरेस्ट करो, और उसके लिए वो एक स्पेशल टीम भी बना देती है। दूसरी तरफ हम यहाँ पर केजीएफ में आनंद को देखते हैं। वही आनंद जो मूवी के फर्स्ट पार्ट में स्टोरी सुना रहा होता है, वो यहाँ पर अभी यंग होता है और वो छिप करके केजीएफ की फ़ोटो क्लिक कर रहा होता है। उसे रॉकी के आदमी पकड़ लेते हैं और उसे रॉकी के सामने लेकर जाते हैं। रॉकी उससे इम्प्रेस हो जाता है क्योंकि वह एक नॉर्मल सा लेखक होने के बाद भी काफ़ी ज़्यादा ब्रेव होता है। तो रॉकी यहाँ पर उसे सामने से कहता है कि वह उसकी स्टोरी लिखे और सब कुछ सच सच लिखे। इसके बाद नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि पुलिस अलग अलग जगहों पर छापे मार रही होती है, लेकिन कहीं से भी उन्हें कुछ भी नहीं मिल रहा होता है। लेकिन उन्हें एक जगह सोने की बिस्किट मिलती है जिसे वे पुलिस स्टेशन में लेके जमा कर देते हैं। जब ये बात रॉकी को पता चलती है तो वह उस सोने की बिस्किट को लेने पुलिस स्टेशन चला जाता है। जब सब लोगों को पता चलता है कि यह सोने की बिस्किट रॉकी की है तो सब लोग डर जाते हैं। हालांकि किसी ने रॉकी को देखा नहीं था, लेकिन उसके नाम का डर सभी लोगों में था। यहाँ पास वह अपनी स्टाइल में जाता है और अपने सोने की बिस्किट को लेता है। बाहर आता है तो बहुत बड़ी मशीन गन से पूरे पुलिस स्टेशन पर फायरिंग शुरू कर देता है। तो उसके नए मशीन गन का फील्ड टेस्ट होता है। फील्ड टेस्ट कंप्लीट होने के बाद नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि रमिका को फाइनली कुछ प्रूफ मिल गया होता है और वो उसके दम पर रॉकी को अरेस्ट करना चाहती है कि तभी वहाँ पर फूलों का बुके लेकर सामने रॉकी आता है। में वह एक फाइल लेकर भी आया होता है जिसमें उसके खिलाफ बहुत सारे प्रूफ होते हैं।
रॉकी यहाँ पास कहता है कि रमिका चाहे तो इस फाइल के माध्यम से वह उसके ऊपर कुछ भी केस बना सकती है। रमिका इस फाइल को लेने वाली भी होती है कि तभी वहाँ पर रमिका के दूसरे सपोर्टर भी आते हैं और ये बताते हैं कि असल में उनकी पार्टी के 200 पॉलिटिशियन को रॉकी ही फंडिंग करता है। तो मतलब कि अगर वह रॉकी की अगेंस्ट कहीं पर भी कोई खुलासा करती है तो सबको पता चल जाएगा कि खुद रमिका के ही पार्टी के लोग उसके साथ में हैं और उसकी पार्टी गिर जाएगी। पर रमिका यहाँ पर धमकी देने के अलावा और कुछ कर भी नहीं सकती थी और रॉकी यहाँ से निकल जाता है। पर इसके बाद जाकर के वह सोने की डिलीवरी को रोक देता है। पर यह बात जब खलील को पता चलता है तो उसे काफ़ी गुस्सा आता है, क्योंकि रॉकी यहाँ पर अपना मनमानी कर रहा होता है। रॉकी के पार्टनर्स भी यहाँ पर उससे परेशान होकर अधीरा की हेल्प मांगते हैं और अब यहाँ पर खलील भी अधीरा की सपोर्ट में होता है। अधीरा जो कि जिंदा था, वो इतने साल से केजीएफ में काम कर रहे अलग अलग एम्प्लॉय को पकड़ करके वहाँ के बारे में इंफॉर्मेशन निकाल रहा होता है और अब इतने सालों के बाद उसके पास केजीएफ का एक मैप होता है जो बताता है कि अंदर जाने के दो रास्ते हैं, पर दोनों ही रास्तों पर सिक्योरिटी इतनी ज़्यादा है कि जितना मुश्किल है, इसलिए उसे किसी माइन के अंदर से होकर जाना पड़ेगा और उस माइन के बारे में उसे किसी दूसरे से पता करना पड़ेगा और ये पता करने का काम वो एंड्रियो को देता है, क्योंकि एंड्रियो ने ऐसा नहीं किया तो अधीरा उसे मार देगा। अगले सीन में हम देखते हैं कि रॉकी अपने माँ की बॉडी को वहाँ से निकलवा देता है जिसे सालों पहले वहाँ पर दफनाया गया था, और अब उनकी एक अच्छी सी समाधि बनवाता है और वहाँ पर अपने नशेड़ी पिता को काम पर रख लेता है। उसके पिता जो कि जिंदा थे वो बहुत ज़्यादा नशेड़ी थे और कभी भी अपनी वाइफ और बच्चों का ख्याल नहीं रखा, इसलिए अब उन्हें अपनी पूरी ज़िंदगी समाधि की ही सफाई करनी पड़ेगी। और ये सब देख करके फाइनली रीना भी उससे इम्प्रेस हो जाती है और उन दोनों की शादी हो जाती है। दूसरी तरफ अधीरा को कोई अच्छी खबर दे देता है कि वह एग्जैक्टली कहाँ पर खुदाई करके माइन नंबर तेरह में पहुँच जाएगा। ये खबर सुनते ही अधीरा वहाँ पर खुदाई करना शुरू कर देता है। अब नेक्स्ट सीन में रीना को यह पता चलता है कि वह प्रेग्नेंट है। ये बात वह जाकर केजीएफ में खड़े रॉकी को बताती है। अब इससे पहले कि रॉकी खुश होता, पीछे से अधीरा के लोग अटैक कर देते हैं और उसमें वो रीना को शूट कर मार देते हैं। रीना की डेथ से रॉकी को बहुत बड़ा झटका लगता है और उसमें उसके और अधीरा के बीच फाइनल फाइट शुरू होती है, जो कि बहुत ही लंबी और बहुत ही अमेजिंग होती है, जिसमें एंड में रॉकी अपने मेन हथियार हथौड़े को लेता है और उससे अधीरा की बहुत पिटाई करता है। इसके बाद वह अधीरा के गर्दन को तोड़ देता है और उसे जान से मार देता है। पर अब यहाँ रॉकी को पता चल गया होता है कि अधीरा को माइन के बारे में इंफॉर्मेशन बाहर से मिली है। वह तुरंत अपने लोगों को इकट्ठा करता है और सीधे पहुंच जाता है पार्लियामेंट। वहां पर बहुत सारे नेता बैठे होते हैं और रमिका अपनी स्पीच दे रही होती है। रमिका कह रही थी चाहे उसे इस्तीफा दे देना पड़ जाए, लेकिन वह रॉकी के अगेंस्ट वारंट निकाल के ही रहेंगी। तभी वहाँ रॉकी आता है और वह नारायण को उसके सामने ही मार देता है, क्योंकि उसने ही अधीरा को खबर दी थी। और फ्रॉम द स्टार्टिंग पीछे से सारी चालें नारायण ही चल रहा था और ये सारा प्लान उसी का होता है कि वो रॉकी को केजीएफ में भेजेंगे, गरुणा को मरवा देंगे, रॉकी को मरवा देंगे और केजीएफ को अपने कंट्रोल में ले लेंगे।
चूँकि रॉकी ने पूरे पार्लियामेंट के सामने नारायण को मार दिया, इसलिए सरकार उसके खिलाफ डेथ वारंट निकाल देती है। रॉकी को मारने के लिए केजीएफ में एक बहुत बड़ी फोर्स जाती है, जो कि केजीएफ में रहने वाले सभी लोगों को वहां से बाहर निकाल देते हैं ताकि वो रॉकी को आसानी से ढूंढ सके, पर रॉकी वहां उन्हें नहीं मिलता। नेक्स्ट सीन में हम लोग रॉकी को देखते हैं जो कि एक बहुत बड़े शिप पर होता है। शिप पर उसने अभी तक का सारा सोना रखा होता है और ये सोना बहुत ज़्यादा होता है। रमिका को भी ये बात पता होता है क्योंकि रॉकी ने खुद शिप से यह बात बताई होती है। मतलब रॉकी को पता चल गया होता है कि उसका अंत नज़दीक है, इसलिए वह खुद ही अपनी जानकारी दे देता है और अब वह खुद ही मरना चाहता है, पर पानी के अंदर सारे सोने के साथ, क्योंकि सोना उसी के साथ डूब जाएगा और किसी को भी नहीं मिलेगा। और होता भी ऐसा ही है। सारी फाइटर प्लेन्स रॉकी पर अटैक कर देते हैं और उसकी पूरी शिप ब्लास्ट हो जाती है। रॉकी और सोना दोनों पानी के अंदर चले जाते हैं और दोबारा कभी भी किसी को नहीं मिलते। और रमिका रॉकी के बारे में हर एविडेंस को मिटा देती है और साथ में वह यह भी पक्का करती है कि कहीं पर भी रॉकी का जिक्र न हो, और इसलिए सिर्फ आनंद ही होता है जिसे रॉकी के बारे में पता होता है। आनंद इस पूरी स्टोरी को लिखता है और बाद में उसे पब्लिश भी करता है और इसी तरह यह मूवी यही पास ख़त्म हो जाती है।